जेहिंग दोस्तो उत्तर प्रदेश जुनाव के नतीजे आ गए हैं भारती जन्ता पार्टी की प्रिचन जीत हो ये 213 सीटे मिली हैं भारती जन्ता पार्टी के गटबंदन को समाजवादी पार्टी के गटबंदन को 125 सीटे मिली हैं ESP को एक सीट मिली है, कॉंग्रेस पार्टी को दो, और अन्ने पार्टी को दो सीटे मिली हैं दोस्तों, ये चुनाव होने के बाद, यानि उत्ता प्रदेश के नतीजे आने के बाद, दोस्तों, ये आरोप लगाया जा रहा है AI M.I.M. पर, कि अगर AI M.I.M. उत्ता प्रदेश इतनी बड़ी पिर्चन्त होई है भारती जंता पार्टी की, तो वो सिर्फ और सिर्फ AI M.I.M. की वज़े से होई, ये आरोप सोचल मीडिया पर लगाया जा रहा है, असुद्दीन, OEC साब के उपर, और AI M.I.M. की पार्टी के उपर, दोस्तों, क्योंकि नतीजे आने से प पार्टी के गडबंदन की सरकार बन गई, अकेले भारती जंता पार्टी 255 सीटे जीती है और गडबंदन मिलाके 273 सीटे जीती है, कुछ सीटे दोस्तों, स्क्रीन पर मैं आपको दिखाना चाहूँआ, ये सीटे दिखाया जा रहा है, AI M.I.M. की वज़े से समाजवादी आरेलडी गडबंदन हार गया, और भारती जंता पार्टी जीत गई, ये आरोप लगाया जा रहा है, AI M.I.M. के उपर, पर दोस्तों, असलियत क्या है, आकड़े क्या है, ऐसी कितनी सीटे है की वज़े से AI M.I.M. की वज़े से समाजवादी पार्टी वो आरेलडी के हुआ, पर मेरी आप से रुक्वेस्ट है, कि आप इस वीडियो को पिलीज जरूर लाइक कर दिये, अगर आप चैनल पर नहीं ते चैनल को जरूर सब्सक्राइब, बेल आइकन को जरूर दबा दिये, ताकि मैं जंपी नहीं वीडियो लेकर आऊँगों, दोस्तों, आपको आखड़े दिखाना स्टार्ट करता हूँ, इस क्रीन पर देगी है, सबसे पहले बिजनोर की बात करते हैं, यहां समाजवादी पार्टी के गटबंदन के प्रिचाची को 95 में 1720 वोट मिले, वहीं बीजेपी को 97 में 1165 वोट मिले, बीजेपी यहां पर 1445 वोटों से हार में समाजवादी पार्टी RLD के गटबंदन को 86,514 वोट मिले, वहीं बीजेपी 87,233 वोट मिले, वहीं 719 वोट से समाजवादी पार्टी का गटबंदन हार गया और IIMIM को यहां 8,128 वोट मिले, नाकुरसीट, जो है समाजवादी गटबंदन के प्रतियाशी को 1,3,799 वोट मिले, बीजेपी 1,4,114 वोट मिले, 315 वोट से समाजवादी पार्टी के गटबंदन हार गया, और IIMIM को 8,128 वोट मिले, वहीं दोस्तों कुरसी, कुरसी में 1,18,503 वोट समाजवादी पार्टी के गटबंदन को मिले, बीजेपी के 1,18,720 वोट मिले, 217 वोट से बीजेपी जीत के, वहीं IIMIM के प्रतियाशी को 8,541 वोट मिले, वहीं सुल्तानपूर में समाजवादी पार्टी के गटबंदन को 91,706 वोट मिले, बीजेपी को 92,715 वोट मिले, और बीजेपी 1,009 वोटों से दोस्तों जीत गई, वहीं 5,251 वोट AIMIM को मिले, और समाजवादी पार्टी के गटबंदन को 92,044 वोट मिले, बीजेपी को 93,691 वोट मिले, बीजेपी यहाँ पर 1647 वोटों से जीत गई, वहीं AIMIM 2,190 वोटों से 2,190 वोट AIMIM को मिले, दोस्तों यह जो 6 सीटे हैं मैंने आपको दिखाईए, इसमें सही बात है जो सोचल मीडिया पर दिखाया जा रहा है, कि अगर यहाँ पर AIMIM चुनाब नहीं लड़ती, तो समाजवादी पार्टी R&D के गटबंदन को अगर AIMIM के वोट पढ़ते, तो समाजवादी पार्टी के यह जो गटबंदन के पृतियाची है, 6 के 6 जीत जाते हैं, चलिए हम माल लेते हैं कि 6 सीटे समाजवादी पार्टी के गटबंदन को हम दे देते हैं, और BJP की 6 सीटे कम कर देते हैं, बची कितनी? 266 सीटे बची, 273 सीटी गटबंदन को मिली है, उससे क्या हो जाता? कुछ नहीं हो पाता, क्या समाजवादी पार्टी R&D के जो अगर अगर आप इल्दाम लगाएंगे तो फिर मायावती जी आपके उपर इल्दाम लगा सकती हैं कि मुसल्मान ने मुझे वोट ने दिया, मैं समाजवादी पार्टी और R&D गटबंदन की वज़े से हार गए, क्योंकि समाजवादी पार्टी के जो पिर्तियाशी है, उ जो मेरा वोट बैंक था, तो ये इल्दाम लगाना बिल्कुल बंद करें, अपनी हार को सुविकार करें और ये जूटे आरोब बिल्कुल भी न लगाएं, चलिए आपकी क्या पिर्तिक रिया है, नीचे कमेंट बिक्सम जरूर बताएं, वीडियो को लाइक करें, शेयर करे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भोलें